नमस्कार दोस्तों, मैं हूं soniya चेतन कानूनगो और कैसे हैं आप? प्लीज़ मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। और हर बार की तरह आज मैं नया टॉपिक लेकर के आई हूं आपके लिए। कुछ आज हम ऐसी बातों के ऊपर ध्यान देंगे जो आपकी सेहत से जुड़ी हुई हैं और किन छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रख करके आप अपनी सेहत को घर पर ही सुधार सकते हैं, क्योंकि एक बार अस्पताल पहुंचे तो लंबा चौड़ा खर्चा साथ में लेकर के जाते हैं। तो बेटर है कि घर में ही थोड़ी-थोड़ी चीज़ों पर ध्यान रख करके हम हमारी सेहत का सुधार करें। और स्पेशली आज का जो टॉपिक है वो हड्डियों की मजबूती को लेकर के है कि भाई अगर आपको महसूस होता है कि आपकी भी हड्डियां कमज़ोर हो रही हैं तो कौन सी ऐसी बुरी आदतें हैं जो आप छोड़ नहीं पा रहे हैं, जिनका जिनका इफ़ेक्ट जो हो रहा है वो आपकी हड्डियों पर हो रहा है। तो पहले हम उन आदतों को छोड़ने के बारे में बात करेंगे और और फिर हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ें हमें हमारी सेहत के लिए खानी चाहिए या लेनी चाहिए जो हमारी हड्डियों को मजबूत करने में हमारा साथ देंगी। तो टॉपिक की शुरुआत करने से पहले मैं चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। टाइम टू टाइम जब भी मेरे वीडियोस अपलोड होंगे आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और नोटिफिकेशन पहुंचते ही आपको मेरे वीडियोस मिल जाएंगे। और एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी कुछ प्लस पॉइंट्स मिल सके। <clears throat> तो चलिए बात करते हैं सेहतमंद रहने के लिए। तो सेहतमंद रहने के लिए हड्डियों का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, यह तो आप जानते ही हैं। लेकिन आज का जो एटमॉस्फेयर हो गया है, एज क्राइटेरिया हो गया है, वो ऐसा हो गया है कि लगभग 40 की एज तक पहुंचते पहुंचते आपकी हड्डियां जो है वो कमज़ोर होने लगती हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा जो ध्यान है वो कुछ बुरी आदतों को छोड़ नहीं पाता, खान पान को सही नहीं कर पाता। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम हमारी दिनचर्या में भूल जाते हैं, क्योंकि इस वक्त जो इंसान 30 से लेकर के 50 साल की उम्र में लगा हुआ है वो सिर्फ पैसे कमाने के लिए लगा हुआ है। उनकी लाइफ में पैसों से पैसों के अलावा और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। तो सेहत भी सेकेंडरी आती है। तो अगर हड्डियां कमज़ोर होंगी तो जाहिर है कि उससे कई दिक्कतें पैदा अपने आप होंगी, उठने में, बैठने में, चलने में, फिरने में परेशानी होगी। इसलिए बोन हेल्थ पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए कुछ ऐसी आदतें हैं जिन्हें बदलना भी ज़रूरी है। और आदतों पर सिर्फ 28 डेज वर्क कर लीजिए, वो आदत आपकी लाइफ का हिस्सा बन जाएंगी और आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट देंगी शेयर मार्केट की तरह। ठीक है, देखकर इन्वेस्ट करें शेयर मार्केट में, सिर्फ प्रॉफिट ही नहीं आपको लॉस भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर 100% सिर्फ प्रॉफिट होगा। तो चलिए, <clears throat> कहा जाता है कि हमारी हड्डियों को मजबूत करने में प्रोटीन खाने में अधिक होना चाहिए। जी हाँ, डाइट में अधिक मात्रा में प्रोटीन लेने से शरीर में कैल्शियम की कमी होने लगती है और एसिडिटी बढ़ने लगती है।
तो सबसे पहला कारण क्या हो सकता है हमारे हड्डियों का कमज़ोर होने का? कि अधिक मात्रा में प्रोटीन का खाना। प्रोटीन भी हमारे शरीर के लिए उतना ही इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन क्या होता है ना, अति जो होती है वो हर एक चीज़ के लिए ख़राब होती है। तो डाइट में अधिक मात्रा में प्रोटीन लेने से आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। उसका रीज़न क्या होता है कि उसकी वजह से आपके बॉडी में एसिडिटी बढ़ने लगती है और हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं और जोड़ों में जुड़ी हुई परेशानियाँ बढ़ने लगती हैं। तो क्या करना चाहिए? हाई प्रोटीन डाइट जो लोग लेते हैं उनकी हड्डियाँ काफ़ी हम कमज़ोर पाई गई हैं, इसलिए डाइट में सीमित मात्रा में प्रोटीन लें। वेल, प्रोटीन लेना ज़रूरी है, हमारे शरीर में प्रोटीन की भी ज़रूरत होती है, लेकिन एक सीमित मात्रा में लें, ठीक है। और ज़्यादा मात्रा में कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना भी आपकी सेहत के लिए ख़राब होता है। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स मतलब सॉफ्ट ड्रिंक हो गया, पीने से हमको बचना चाहिए। जो पिज़्ज़ा के साथ हम ऑर्डर करते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह, उनको थोड़ा सा अवॉइड कर देना चाहिए, कम मात्रा में पिएं, क्योंकि इन ड्रिंक्स में फास्फेट की मात्रा जो होती है ना वो सबसे ज़्यादा होती है और जो बॉडी को कैल्शियम की कमी करने के लिए मजबूर करती है और हड्डियाँ ऑटोमेटिकली कमज़ोर हो जाती हैं। आज आजकल तो छोटे-छोटे बच्चे भी ये सॉफ्ट ड्रिंक इतने मज़े से पीते हैं क्योंकि उनके घर में, उनके फ्रिज में ऑलवेज बोतल अवेलेबल होती है। तो पेरेंट्स ध्यान नहीं देते, ग्लास निकाला, बोतल खोली और पिया, बस, क्योंकि टेस्ट तो अच्छा होता ही है। और <clears throat> अधिक मात्रा में दवा खाना, किसी किसी को हैबिट होती है, थोड़ा सा कुछ हुआ नहीं कि दवाई खाना स्टार्ट कर देते हैं। वो दवाई बेशक आपके कुछ वक्त के लिए पेन रिलीफ कर देती है, लेकिन आपकी हड्डियों को कमज़ोर करके चली जाती है। एसिडिटी की समस्या होने पर कोशिश करें कि दवा का इस्तेमाल कम से कम करें, क्योंकि एसिडिटी होने पर एसिडिटी को कम करने वाली दवाएँ जो होती हैं वो शरीर में एसिड तो कम कर देती हैं, लेकिन पेट में कम एसिड होने की वजह से कैल्शियम और मैग्नीशियम और जिंक की जो मात्रा होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं। और अधिक मात्रा के अंदर कैफीन लेना, कैफीन मतलब चाय और कॉफ़ी लवर्स के लिए है ये स्पेशली। और चाय के अंदर निकोटिन होता है और कॉफ़ी के अंदर कैफीन होता है। कहा जाता है कि जो लो ब्लड प्रेशर वाले लोग होते हैं वो कॉफ़ी पीने के बाद में रिलैक्स महसूस करते हैं। ठीक है, कभी-कभार के लिए ये ठीक है, या फिर दिन में एक बार भी लिया तो ठीक है, लेकिन अगर दिन में आप ऑफिस में हैं और वर्क कर रहे हैं, आने वाले हर कलीग के साथ में आप चाय कॉफ़ी एंजॉय कर रहे हैं, तो कुछ वक्त के लिए तो वो आपको टंग का जो टेस्ट है ना वो एंजॉय करने में मज़ा आएगा, लेकिन बाद में क्या होगा, आपकी हड्डियों पर बहुत अच्छा न, अ, इसका असर ना नज़र आएगा। तो बेटर है कि चाय और कॉफ़ी जो लवर्स हैं थोड़ा सा इसकी हैबिट को साइड में कर दें।
परहेज करें। शरीर में कैफीन की अधिक मात्रा होने से हड्डियों को नुकसान होता है और कॉफ़ी और चाय के अलावा सॉफ्ट ड्रिंक में भी कैफीन होता ही है। और अधिक मात्रा में कैफीन लेने से क्या होगा? शरीर में कैल्शियम को ठीक करने से ऑब्जर्व नहीं कर पाएगा और हड्डियों को नुकसान होगा, ठीक है। और सबसे बढ़िया बैलेंस्ड और हेल्दी डाइट से थोड़ा सा दूर, थोड़ा सा, हाँ, बैलेंस्ड और हेल्दी डाइट बहुत ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए। लेकिन यहाँ पर आपको किस बात का ध्यान रखना है? हड्डियों की अच्छी सेहत के लिए बैलेंस और हेल्दी डाइट लेनी बहुत ज़रूरी है। बैलेंस और हेल्दी डाइट ना लेने से भी हड्डियाँ धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाती हैं। जब तक हमें इसका एहसास होता है ना, बहुत देर हो चुकी होती है। तो बेहतर है कि आपके जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, उन्हें बैलेंस्ड और हेल्दी डाइट के बारे में सिखाएँ, खिलाएँ, ताकि भविष्य में उनकी हड्डियाँ मजबूत रहें। उनके अलावा आपको भी प्रोसेस्ड फूड और सॉफ्ट ड्रिंक्स से दूर होना चाहिए। प्रोसेस्ड फूड मतलब पैक किया हुआ फूड, और हड्डियों में सूजन की समस्या से बचना चाहिए। उम्र बढ़ने के साथ साथ हार्मोन भी अच्छे संतुलन और स्वस्थ शरीर के लिए ज़रूरी होते हैं और उसके लिए ज़रूरी होता है आपको पोषक तत्वों को अच्छी मात्रा में अपने शरीर के अंदर डालना। तो हेल्दी डाइट लीजिए, अच्छे से लीजिए, लेकिन बैलेंस में लीजिए। हर एक चीज़ की अति जो होती है ना, वो ख़राब ही होती है। और धूप की कमी, ये तो आपने शुरू से सुना होगा ना कि जो बच्चा छोटा होता है ना, जो बेबी बॉर्न होता है, उसके लिए भी कहा जाता है इसे धूप में सुलाओ, इसकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं। तो क्यों कहते हैं? क्योंकि हमें धूप से विटामिन डी मिलता है और विटामिन डी जो होता है ना, वो हमारी हड्डियों के लिए काफ़ी सेहतमंद होता है। तो कभी-कभी धूप भी ले लेनी चाहिए और सुबह की जो धूप होती है ना, वो काफ़ी अच्छी होती है, तो उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। ज़्यादातर लोग जो होते हैं ना, वो धूप में जाने से बचते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनकी जो स्किन है ना, वो जल जाएगी या फिर उनके स्किन का कलर काला हो जाएगा। तो हेल्थ एक्सपर्ट्स जो होते हैं ना, वो ये बोलते हैं कि शरीर को भरपूर मात्रा में सूरज की रोशनी मिले तो शरीर में विटामिन डी की कमी नहीं होती, जिससे हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होती। हड्डियों की कमजोरी को दूर करने के लिए विटामिन डी लें। सुबह के समय ली गई जो धूप होती है ना, वो हड्डियों के लिए हानिकारक नहीं होती, फायदेमंद होती है। दोपहर की धूप से बचें जो स्किन को नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। इतना तो कर ही सकते हैं क्योंकि सुबह की जो धूप होती है ना, वो चुभती नहीं है। और अधिक स्क्रीन टाइम, जी हाँ, स्क्रीन टाइम जो है ना, वो भी आपकी हड्डियों को नुकसान पहुंचाता है। रोजाना 10 से 12 घंटे कंप्यूटर लैपटॉप के सामने बैठने से मांसपेशियां जो हैं वो आपकी स्थिर हो जाती हैं और आपको पता नहीं चलता। हड्डियों का लचीलापन भी कम हो जाता है, जिसके कारण धीरे-धीरे हड्डियां कमजोर होने लगती हैं और भविष्य में ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा बढ़ जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आज की रोज़मर्रा की लाइफ में हम ऐड नहीं करते, वो है हमारी फिजिकल एक्टिविटी का ना होना। यदि आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या फिर वर्कलोड के प्रेशर के चलते फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर पा रहे हैं तो इसका खामियाजा आपकी हड्डियाँ उठा रही हैं। हड्डियों के लचीलेपन और मजबूती के लिए रोजाना थोड़ा सा एटलीस्ट आधा घंटा एक्सरसाइज करना ज़रूरी है। तो आई होप सो दोस्तों कि आपको अपने हड्डियों की चिंता सता रही होगी। मेरे बताए हुए इन टिप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो I am damn sure कि आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। हर चीज़ हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होती है, लेकिन उन्हें एक सीमित मात्रा में और बैलेंस डाइट के साथ लिया जाए तो वो इफ़ेक्ट करती है, वरना हमारे शरीर पर ली गई ज़्यादा मात्रा में चीज़ें आपके शरीर को अफेक्ट करती हैं। तो इफ़ेक्ट और अफेक्ट के बीच के डिस्टेंस को, अंतर को समझने की कोशिश कीजिए। इफ़ेक्ट जो होता है ना, वो आपके शरीर पर पॉजिटिव इफ़ेक्ट डालता है, सकारात्मक प्रभाव डालता है, और अफेक्ट जो होता है ना, वो आपको नेगेटिव तरीके से शरीर को प्रभावित करने के लिए टर्म यूज़ की जाती है। तो अपने शरीर को इफ़ेक्टिव बनाइए, इन सब चीज़ों को यूज़ करके एक्सरसाइज करते रहिए, मेडिटेशन करते रहिए, फ्रूट्स खाते रहिए, धूप लेते रहिए। सुबह सुबह की धूप हमारी बॉडी के लिए, हड्डियों के लिए अच्छी होती है। तो बेहतर है कि कैल्शियम सैंडोज खाने के बजाय हम इन नेचुरल चीज़ों का उपयोग करें तो हमारे शरीर को नेचुरलिटी की एहसास होगा। आई होप सो कि मेरे इस वीडियो ने आपको बहुत हेल्प की होगी। अगर थोड़ा भी हेल्प किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी इन चीज़ों की नॉलेज देते रहिए ताकि उन्हें समय पर अपने हड्डियों की मतलब मजबूत होने में कारगर सिद्ध हो सके। तो मैं चलती हूँ, अगले वीडियो के साथ हम लोग मिलते हैं। ओके, बाय बाय, अलविदा।